Hello UPSC aspirants, और कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे। जो ये हम अपनी सीरीज चल रही है जिसे हम लोग International Relations कहते हैं, इसके अंतर्गत एक पार्ट बचा हुआ था, जो हमारे जितने भी रीजन हैं, मतलब जितने भी क्षेत्र हैं विश्व के। तो इसके पहले जब मैंने बताया था कि ये लास्ट होगा, लेकिन एक छोटा सा रीजन बच, बचा रह गया। वैसे भारत सरकार की इस पर नीतियाँ उतनी अच्छी नहीं हैं, उतने बेहतर रिलेशंस नहीं हैं, लेकिन फिर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और वो है लैटिन अमेरिका, मतलब दक्षिण अमेरिका जो है उसकी बात करेंगे आज हम लोग। ठीक है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट सेगमेंट हो जाता है। ठीक है, तो हम लोग इस पर बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे। ध्यान रखिएगा कि जो भी चीज़ें हो रही हैं एज इट इज़ आपको नोट्स बनाना है, पहले सेक्शन से लेके अभी तक के एज इट इज़ बहुत बेहतर है, बहुत ही क्रिस्प है, चीज़ों को ऐसे ही लिखना है एग्जाम में। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम लोग हम लोग आज पढ़ेंगे लैटिन अमेरिका के बारे में। भारत की विदेश नीति की ये आखिरी सीमा है, क्योंकि इसके बाद से फिर से गोल चक्कर काट के हम लोग प्रशांत महासागर में आ जाते हैं। ठीक है, तो चलिए देखिए, ये है इसका कुछ क्षेत्र। जैसा कि आप जानते हैं ये मैक्सिको है, इसके ऊपर अमेरिका आ जाता है, फिर कनाडा आ जाता है। ठीक है, और उसको ऊपर हमने आर्कटिक नीति के बारे में अच्छे से कर लिया था। यहाँ पे देखने वाली बात है, ये पनामा नहर जो यहाँ पे है, मतलब जो उत्तर अटलांटिक महासागर को दक्षिण प्रशांत महासागर से जोड़ती है। ठीक है, ये कोलंबिया, पेरू, ये जो चिली है, अगर आपने मैप देखा हो जानते ही हैं। इधर ब्राज़ील आ जाएगा, जो इस सेगमेंट का मतलब इस क्षेत्र का सबसे बड़ा देश है। इधर अर्जेंटीना है, ठीक है, इधर दक्षिण अटलांटिक महासागर है। तो ये मैप आपको एकदम ध्यान में रखना है, बिल्कुल भी रियायत नहीं बरतनी है मैप को बनाने से। मैप खूब सारा बनाइए, विश्वास करिए उसका रिजल्ट आपको हमेशा बहुत अच्छा मिलेगा। ठीक है, और आपकी जो नॉलेज हो, जो आपकी स्किल है ना, वो अलग से ही दिखती है मैप बनाने से। ठीक है, तो आप बहुत छोटा सा है, दो तीन बार बनाएंगे तो बन जाएगा। ठीक, इसके बाद हम लोग बात करेंगे कि लैटिन अमेरिका और कैरिबियन, जिसे हम लोग एलईसी कहते हैं, में तीन क्षेत्र शामिल हैं, जैसे कैरिबियन क्षेत्र, ठीक है, उसके बाद है मैक्सिको से पनामा, है ना, मैक्सिको से पनामा ये वाला क्षेत्र, और उसके नीचे दक्षिण अमेरिका ये वाला, जिसे हम लोग दक्षिण अमेरिका महाद्वीप कहते हैं। तो कुल मिला के अगर बात करें लैटिन अमेरिका और कैरिबियन, तो ये इतने क्षेत्र शामिल हैं। ध्यान रखिएगा कि दुर्भाग्य से, दुर्भाग्य मतलब आप कह सकते हैं कि हाँ सही बात है, दिल्ली की जो भू आर्थिक समीकरण है इस क्षेत्र में बहुत ही बहुत अहमियत नहीं है। मतलब हम लोग जो जो भारत सरकार की जो भी डिप्लोमेसी होती है International Relations में, इस क्षेत्र में उतना ज़्यादा व्यापक स्तर पे अहमियत भारत सरकार नहीं देती है। लैटिन अमेरिका वो क्षेत्र रहा है जहां हमेशा से भारतीय राजनेताओं ने सबसे कम दौरे किए हैं। आपको हर जगह के दौरे दिखेंगे, लेकिन यहाँ पे कभी आपने सुना अर्जेंटीना कोई गया या ब्राज़ील? बहुत कम होता है ऐसा कि जब हम ब्राज़ील हो गया, चिली हो गया, पेरू हो गया या मैक्सिको हो गया, जहाँ हम लोग जाते हैं, बहुत कम हमारा क्या है, हमेशा दौरा रहा है। लेकिन UPSC ध्यान रखना ऐसे ही क्वेश्चन पूछेगी, हो सकता है यही स्टेटमेंट आपसे एक बार क्वेश्चन पूछ लिया जाए। दुर्भाग्य से नई दिल्ली की भू भू आर्थिक समीकरण में जो लैटिन अमेरिका है उसका बहुत अहमियत नहीं रहा है, लेकिन आने वाले समय में यह बहुत ही भारत के लिए क्या हो सकता है, उत्कृष्ट हो सकता है। किस प्रकार समझाइए, या हालिया उदाहरण देते हुए बताइए कि भारत किस प्रकार वहाँ झुक रहा है, ठीक है, या उस तरफ जा रहा है। ऐसे करके क्वेश्चन बन सकता है, ध्यान रखिए। इसीलिए हमें समग्र नॉलेज के साथ चलना है, जिससे हम बहुत ज़्यादा ना जानते रहें लेकिन कुछ बातें जानते रहें, जिससे हम डेढ़ सौ शब्द में या ढाई सौ शब्द में उस चीज़ को अपने से अच्छे से समेट पाएँ और एक बेहतर नंबर ला पाएँ। टारगेट यही है, ध्यान रखिएगा। आगे कि इस क्षेत्र में ध्यान देने की भारत को ज़रूरत क्यों है, क्यों इतना इम्पोर्टेंस है इस क्षेत्र का, कि हम ये समझेंगे। नंबर एक, अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र पर लैटिन अमेरिका एक स्थिर और तेज़ी से बढ़ते बाजारों का बाजारों और अर्थव्यवस्थाओं में से एक है। सबसे अच्छी बात है स्थिर है। स्थिर मतलब क्या हो गया, बहुत ज़्यादा यहाँ पे लूट खरोच या आप कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा आतंकवाद और इन सब चीज़ों से बहुत ही परे है। आपने बहुत सारी गतिविधियाँ सुनी होंगी, लेकिन इस क्षेत्र में आपको इतनी ज़्यादा उलटफेर या बहुत ज़्यादा जो राजनीतिक तनाव होता है उस टाइप की गतिविधियाँ आपको नहीं दिखेगी। बहुत ज़्यादा स्थिर है, ध्यान रखना। इसलिए यहाँ पे अगर हम बाज़ार विकसित कर पाए तो क्या होगा, एक बेहतर परिणाम मिलेगा और सभी जो अर्थव्यवस्थाएं हैं वो तेज़ी से आगे बढ़ रही हैं, सभी विकासशील देश हैं और विकासशील देश जब विकसित होता है ना तब वो रिजल्ट बहुत अच्छे लेकर आता है, तो हमारी कंपनियाँ वहाँ जाके बहुत बेहतर कर सकती हैं। आगे, भारत द्वारा कच्चा पेट्रोलियम का लगभग 15 से 20 परसेंट, तांबा, चांदी और सोना जैसे खनिज और वनस्पति तेल का आयात यहीं से करता है। अब सोचिए, लगभग 15 से 20 परसेंट पेट्रोलियम हो गया, उसके बाद चांदी, सोना, तांबा, वनस्पति तेल, कुछ खनिज, ये सब चीज़ें हम लोग यहाँ से मंगाते हैं, मतलब इंपोर्ट हमारा ठीक ठाक है। आगे बात करते हैं, इस क्षेत्र में भारत फार्मास्यूटिकल, ऑटोमोबाइल, आईटी, ऊर्जा तथा विनिर्माण जैसे क्षेत्रों में निवेश जो कि 12 से 16 बिलियन अमेरिकी डॉलर तक पहुंच गया है। तो हम लगातार वहाँ पे फार्मास्यूटिकल में हुआ, ऑटोमोबाइल में हुआ, आईटी में हुआ, ऊर्जा में हुआ, इन क्षेत्रों में लगातार निवेश कर रहे हैं और भारत क्या कर रहा है, उस क्षेत्र में आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है। यहाँ की खास कर सकते हैं जो प्राइवेट प्लेयर्स हैं वो ज़्यादातर, मतलब जो कंपनियाँ हैं वो ज़्यादातर यहाँ पे जाके अपने काम को कर सकती हैं। ध्यान रखिए, एक आपको बात बताऊँ, टीवीएस है ना, नाम ने सुना होगा आपने, टीवीएस की गाड़ी आती है, है ना। तो टीवीएस पता है बहुत बड़े स्तर पे यहाँ पे अर्जेंटीना, ब्राज़ील में उसके बाइक्स बिकती हैं, ठीक है। ऑटोमोबाइल ध्यान रखना बहुत बड़े स्तर पे।
चलिए आगे बात करते हैं। इस क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए गोल्डी लॉक्स जोन में आता है। गोल्डी लॉक्स जोन क्यों? क्योंकि माना जाता है यह गोल्डन है, एक तरह से गोल्ड लॉक्स है, वहाँ पे जोन बनाया गया है एक तरह का, मतलब विश्व ऐसा कहता है, जहाँ प्रति प्रतिस्पर्धा का स्तर और उत्पादों की गुणवत्ता में की जो मानक हैं वो बेहद ऊंचे हैं। रीज़न क्या है, यहाँ की जो कंट्री हैं बहुत स्थिर हैं, बहुत शांत हैं और क्वालिटी प्रोडक्ट मांगती हैं। क्या मांगती हैं? क्वालिटी प्रोडक्ट। इसीलिए इनको गोल्डी लॉक्स कहा जाता है, क्योंकि यहाँ जो कंपनी जाएगी वो पक्का कुछ न कुछ बहुत बेहतर सीखने को पाएगी और उससे क्या होगा, गुणवत्ता और मानक में सुधार तो करने ही होंगे, बिना उसके आप वहाँ पे रह नहीं सकते हैं। आगे यूनाइटेड फॉस्फोरस लिमिटेड, यह एक कंपनी है, भारतीय कंपनी है जिसे यूपीएल कहा जाता है। एक भारतीय कृषि रसायन कंपनी है, भारत से ज़्यादा ब्राज़ील में कमाती है। आप सोचिए, भारत की ही कंपनी है, भारत में ही ये प्रोडक्ट देती है कृषि के रसायनों की, लेकिन भारत से ज़्यादा ये ब्राज़ील में कमा रही है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए हमारा इन्वेस्टमेंट वहाँ पे कृषि क्षेत्र में भी बेहतर है। बजाज कंपनी की बोलबाला कोलंबिया और मध्य अमेरिका में है। बजाज, देखिए मैंने टीवीएस बताया, बजाज का भी अच्छा बोलबाला है, जो क्या करती है वहाँ पे कोलंबिया और मध्य अमेरिका में अपनी ऑटोमोबाइल बाइक्स वहाँ पे दे रही है। और आप जानते हैं बजाज पल्सर जो यहाँ पे है ही, ठीक है। चलिए आइए अब आगे हम बात करते हैं हम लोग। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लैटिन अमेरिका एक स्थिर और तेज़ी से बढ़ते हुए मध्यम वर्ग के साथ उभरते हुए बाजारों में से एक है। इसका नतीजा यह है कि यह क्षेत्र भारत के मूल्यवर्धित उपभोक्ता उत्पादों के साथ साथ कार, मोटरसाइकिल, फार्मास्यूटिकल, रासायनिक उत्पादों के लिए सबसे पसंदीदा निर्यातक क्षेत्र रहा है। अब देखिए ये <laughs> जो हमने पढ़ा इसमें क्या बताया गया कि जब भी हमें क्या करेंगे, अंत में आप लिख रहे हैं या शुरुआत में आप लिख रहे हैं तो आप बताएंगे कि भैया जो भारत क्या है, जो भारत जो है वो लैटिन अमेरिका में क्या कर सकता है, स्थिर है और तेज़ी से बढ़ते हुए मध्यम वर्ग हैं, और मध्यम वर्ग ही सबसे ज़्यादा डिमांडिंग होता है। ध्यान रखिए, किसी भी अर्थव्यवस्था में अगर मध्यम वर्ग डिमांड करना छोड़ देगा तो आप विश्वास करिए उस जो देश है उसकी अर्थव्यवस्था पूरी तरह से चरमरा जाएगी। जो भारत देश है अपना, जानते हैं आप लोग, यहाँ पे 80 से 90 परसेंट कौन है, मध्यम वर्ग ज़्यादा है। अब जो 80 परसेंट के आसपास जो मध्यम वर्ग है ना, वो क्या करता है, सबसे ज़्यादा प्रोडक्ट वही कंज्यूम करता है। उसी तरह वहाँ पर भी जो लैटिन अमेरिका है वहाँ पर भी क्या है, मध्यम वर्ग सबसे ज़्यादा है। अब जो ये मध्यम वर्ग है ये क्या करेगा, सीधी सी बात है उपभोक्ता उत्पादन तो लेकर आएगा, सीधी सी बात है ज़्यादा से ज़्यादा उपभोग करेगा वस्तुओं का। इस वजह से जो रासायनिक ये जो सबसे ज़्यादा क्या है, निर्यात का क्षेत्र है, सबसे ज़्यादा हम एक्सपोर्ट वहाँ कर सकते हैं, ऐसा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लैटिन अमेरिका की छवि बनती जा रही है। तो हम जब भी अपने उत्तर को लिखेंगे कुछ ऐसे ही पॉइंट को टच कराते हुए लिखेंगे, ध्यान रखना, ठीक है।
आइए अब आगे बात करते हैं लैटिन अमेरिका में भारत और चीन की क्या स्थिति है, क्योंकि ज़्यादातर हमारा जो पड़ोसी है ना वो क्या है, उससे ज़्यादा हमारा टक्कर है। तो हम क्या करते हैं या यूपीएससी क्या करती है, ज़्यादातर आजकल जो क्वेश्चन पूछ रही है ना उसमें क्या करती है, दो चीज़ों को भिड़ा के क्वेश्चन पूछ रही है कि या बनाम कर देगी, है ना, भारत बनाम चीन या भारत बनाम अमेरिका, ऐसे करके क्वेश्चन वहाँ पे वो पुटअप करती है, या रशिया अमेरिका को लेके भारत को लेके सामने आ जाएगी, ऐसे क्वेश्चन पूछ रही है। मतलब एक तरह से तुलनात्मक अध्ययन की तरफ हमें आगे बढ़ना है। इसीलिए मैंने यहाँ पे क्वेश्चन लिया है कि लैटिन अमेरिका में भारत और चीन की क्या क्या स्थिति है, दोनों में क्या परिणाम ला रहे हैं। ठीक है, आइए देखते हैं। एक रिपोर्ट है जो वुड्रो विल्सन सेंटर की है, ठीक, Latin America trust with the with the other Asian giant India, यह एक रिपोर्ट है। इसमें रिपोर्ट में कहा गया है कि भारतीय कंपनी ने यहाँ चुनिंदा क्षेत्रों में चीन के मुकाबले अधिक निवेश, निर्यात और रोजगार प्रदान करती है। कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ चीन के मुताबिक हम बहुत बेहतर हैं, जैसे फार्मास्यूटिकल, ऑटोमोबाइल के क्षेत्र और भी कई क्षेत्र हैं जैसे कृषि वगैरह, है ना। अब इस क्षेत्र में चीन के मुकाबले हम बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि रीज़न क्या है, मैंने क्या बताया, कुछ क्षेत्र ऐसा है जो भारत सरकार मतलब भारतीय कंपनी वहाँ जाके एकदम नब्स पकड़ ली है और उस पर काम हम बहुत बेहतर कर रहे हैं। तो इस वजह से क्या हो सकता है कि जो हमारी कंपनियां हैं वो और भी उत्साहित होंगी और भी कंपनियां वहाँ जाके काम कर सकती हैं। एक बात ध्यान रखिएगा, यहाँ पे इस क्षेत्र में भारत की उपस्थिति चीन से बहुत कम है, विश्वास करिए बहुत कम है। अगर देखा जाए तो भारत जो है लगभग 50 अरब डॉलर का, वहीं चीन 400 अरब डॉलर का व्यापार करता है। तो हम काफ़ी पीछे हैं। अगर आप देखेंगे तो हम लोग कहाँ हैं भैया, काफ़ी पीछे हैं। अगर हम लोग पीछे हैं तो उसका एक ही तरीका है, भारत सरकार नीति लाए, लेकिन दुर्भाग्यवश जो दिल्ली है उसकी उतनी ही ज़्यादा अहमियत वो इस क्षेत्र में रखता नहीं है। हो सकता है कोई रीज़न हो, लेकिन क्या करना है, हमें पढ़ के रखना है। अगर इंटरव्यूअर आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया कि भैया ये बताओ आप कि जो लैटिन अमेरिका का क्षेत्र है या दक्षिण अमेरिका का जो क्षेत्र है वहाँ भारत की उतनी ज़्यादा प्रभुत्व क्यों नहीं है, तो आप बताइएगा कि है, ऐसा नहीं है, हम कर भी सकते हैं। अभी हम ध्यान कम दे रहे हैं क्योंकि और भी ज़्यादा चीज़ें हमारे, ज़्यादा हम यूरोप को ध्यान देते हैं, ठीक है, अमेरिका को ज़्यादा ध्यान देते हैं, मतलब उत्तर अमेरिका, इधर दक्षिण भारत जो है यहाँ पे हमें ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है, पूर्व जो हमारा ईस्ट है वहाँ पे ज़्यादा ध्यान देने की कोशिश है, इसीलिए वो क्षेत्र कहीं-कहीं हमारा उतना ध्यान नहीं है, लेकिन है और हम उसमें बहुत बेहतर कर सकते हैं, ऐसा आपको उत्तर देना। और ये सब चीज़ें अगर आप बता दिए ना, विश्वास करो हो गया इंटरव्यू। और क्या, वो नहीं जानना चाहते कि आप बहुत ज़्यादा ज्ञाता हो, लेकिन हाँ इतना हो कि आपके टच में हो, ठीक है, इसीलिए इस चीज़ को ध्यान रखना है, ठीक है।
एक चीज़ आपको बतानी थी, जैसे कि आप सभी जानते हैं कर्मयोगी जो एक प्रीलिम्स मेंटरशिप प्रोग्राम है वो मेरे द्वारा लाया गया है। टेलीग्राम पे जाके आप प्लीज़ उसको अच्छे से देख लीजिए। अगर आप नहीं जुड़े हैं जुड़ जाइए, बहुत बेहतर है। एक से लेके पूरा जितने भी चीज़ें होंगे हम लोग ए टू जेड अच्छे से कंप्लीट करेंगे प्रीलिम्स को लेके, जिसमें करंट अफेयर्स के हर दिन के जो टॉपिक्स होते हैं ना, वो पिछले दो साल के मैं बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक, जितने भी योजनाएँ हैं, छोटी-छोटी बातें हैं जो हमेशा न्यूज़ में रहती हैं, है ना, उन सब पे फोकस करके वो चीज़ मैं आपको देता रहूँगा। आप उसका नोट्स बनाते रहेंगे, कंप्लीट करते रहेंगे। उससे क्या होगा ना, भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। टू द पॉइंट सिलेबस हम लोग बहुत अच्छे से कंप्लीट कर ले जाएंगे। ठीक है, तो इतना आपको करना ही करना है। चलिए, बहुत छोटा सा सेशन है ये वाला, ठीक है। अब ये लास्ट इसमें पढ़ लेते हैं, ध्यान रखना। अंत में आप बताएंगे इसके बावजूद भारत लैटिन अमेरिका संबंध कई उम्मीद, उम्मीदों को अपने में समेटे हुए है। भारत के पास इस क्षेत्र में अच्छी छवि की ताकत है। क्यों? क्योंकि सीधी सी बात है, भारत की छवि विश्व में अच्छी है तो यहाँ भी अच्छी है, और कहीं ना कहीं जो ब्राज़ील है वो हमारा अच्छा दोस्त है देखा जाए, क्योंकि जिस परिस्थितियों से हम गुजरे हैं वही परिस्थितियाँ वहाँ भी हैं। क्यों? क्योंकि भारत के पास इस क्षेत्र में अच्छी ताकत, अच्छी छवि की ताकत है और चीन के विपरीत है ना, क्योंकि चीन हमेशा एक शासक के रूप में या कह सकते हैं कि आप एक पूंजीवादी देश के रूप में ज़्यादा आगे आया है। भारत एक ऐसा लोकतांत्रिक देश है जहां देश की जो देश है वहां पे गरीबी उन्मूलन के प्रोग्राम खूब चले हैं। जानते हैं ना, गरीबी हटाओ वाला खूब सारा मुद्दा रहा है। बुनियादी ढांचे के विकास आदि समस्याओं से भारत लगातार जूझता जूझता रहा है और वो, वो देश भी जूझ रहे हैं क्योंकि वो भी विकासशील देश हैं, इस वजह से वो भी बहुत ज़्यादा जूझ रहे हैं। तो भारत की छवि इस वजह से बहुत अच्छी होता है ना कि जिस दोस्त की स्थिति आपसे आपकी ही तरह है तो उससे अच्छी दोस्ती आपकी कहीं नहीं होती है। तो इस बात को ध्यान रखना है। तो भारत की छवि कुछ ऐसी ही है लैटिन अमेरिका में। जब तक भारत लैटिन अमेरिका की नीति तैयार करे, आप बताएंगे जब भी भारत क्या करे, लैटिन अमेरिका की नीति तैयार करे, तो भारत की ऑटोमोबाइल, फार्मास्यूटिकल, आईटी, ऊर्जा और कृषि कंपनियों को बेहतर साबित हो सकता है, इनको ज़रूर उसमें शामिल करना चाहिए। जब भी क्या करे भारत लैटिन अमेरिका पे नीति तैयार करे। बस इतना कंक्लूजन आप लिख के आगे बढ़ जाइएगा, ठीक है। बहुत छोटा सा सेशन था, इसको बस एज इट इज़ नोट्स बना लीजिएगा। मान लीजिए यूपीएससी कभी क्वेश्चन पूछे तो इतनी नॉलेज हमारे पास होनी चाहिए जिससे हम लिख पाएंगे, और इंटरव्यू के लिए खासकर। चलिए फिर मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। ध्यान रखिएगा, कर्मयोगी जरूर बनना है।